हेलो एक्जाम लेकम टू पी एसल कैडमी सो अगर आप क्लास 10 और क्लास 12 के विद्यारती हैं जो की 2021 में बोड की परिक्षा देने वाले थे लेकिन इस कोवीड के चलते इस कोरोना के नए वेव के चलते आपका एक्जाम जो है वो कुछ दिन के लिए पोस्पोंड करा हुआ है लेकिन आपके एक्जाम के रिगार्डिंग जो है वो जैक ने एक नए अपडेट दिया है अगर बात कर जो अपडेट की तो रद हो सकती है मैटर की परिक्षा जिया है जो क्लास 10 का एक्जाम था वो पोस्पोंड रही उसको अब रद करा जा सकता है अगर आगे अगे इसक परिक्षा तो यह वो जो रद किया जा सकता है इसे लेकर जो है एक जून को जो है बैठक होने का जो बात है वो कहा गया है जागर नेगेडमिक काउंसिल यानि की जैक ने प्रस्ताव रखा है कि एक तारीक को इसका जो बैठक है वो रखा जाए और फ्लाइन परिक्षा को में देखते हुए जो है वो यह बैठक रखा गया है और इस परिक्षा को रद करने का प्रस्ताव लाया जा रहा है लेकिन मुख्यमंत्री हेवन सुरेन इस पर अंतिर निर्ने लें साथी जार्खण अर्विन सिंग है उन्होंने बताया है कि अगले महने की बैठक में कैंसल भी कर सकता है इधर संभावना यह भी जाता जारिये कि रिजल्ट का रहार परचात्र को प्रमोट किया जा सकता है तो यह थी आज की सबसे बहुत ही जरूरी अप्डेट क्लास स्टेंथ के एक्जाम करिगार्डिंग जिनका एक्जाम 2021 में नहीं हो पाया है अगर आप ऐसे और भी अप्डेट बहुत ही कम समय में चाहते हैं तो इस चैनल से जूर सकते हैं क्यूंकि हम आपको ऐसा ही डिली जो भी अप्डेट से आपके बूर्ड एक्राम करिगार्डिंग आपके से लेवर्ड जो भी अप्डेट आते हैं उन सब से सुबर सुबर सबसे पहले से च्लिकार दे आपको अउगत कराते हैं सो अगर आप सब से पहले कम डाइ cis1 में जा को चाहते हैं आपको अप्डेट bombers होना क्यों पिछ सकते हैं आज कि लिए फिर मिलता हूँ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थांस हन्क्स अलोर्ट